Hello everyone, welcome to my channel knitting ideas. आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि मुझे सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है। Please do subscribe to my channel. आगे और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं। ओके, तो आप जितने से जितने लोगों को हो सके उनको शेयर कीजिए अपना वीडियो। एंड प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो डेफिनेटली आप उसको लाइक कीजिए, लाइक करना मत भूलिएगा। ओके, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो वीडियो है फोर Types of stitches के बारे में। ओके, जो फर्स्ट टाइप ऑफ स्टिच है वो है Stocking Stitch. मैंने आपको बताने के लिए एक छोटा सा डिज़ाइन डाल के रखा है यहाँ पे, जो कि है Stocking Stitch का। ओके, सो बेसिकली ये Knit Stitches ही हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो भी है सादा सादा Knit Stitch है, जो कि मैंने प्रीवियसली आपके आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में कि किस तरह से Knit Stitches डाले जाते हैं। ओके, तो इसको हम लोग Stocking Stitch कहते हैं, जो सादा सादा Knit Stitches होते हैं। ओके, जो सेकेंड टाइप ऑफ स्टिच है उसे हम लोग Reverse Stocking Stitch कहते हैं। Reverse Stocking Stitch यानी कि Purl stitch, जो उल्टी उल्टी बुनाई होते हैं ना, इसको हम लोग Reverse Stocking Stitch कहते हैं। अगर आप मान लीजिए ये आपने अपने आ, स्वेटर में हो, कैप्स में हो, जो भी डिज़ाइन, जो भी जिस आ, जिस भी प्रोजेक्ट में आप जब डिज़ाइन डालते हो तो ये वाला डिज़ाइन जब आप आगे की तरफ डालेंगे, ओके, जब आगे की तरफ डालकर यहाँ पे कोई डिज़ाइन या अगेन द सेम ये वाला जो पैटर्न है वो फिर से रिपीट होगा, ऐसा होगा, तो इसको हम लोग Reverse Stocking Stitch कहते हैं। ये कुछ नहीं है, सिर्फ पर्ल डिज़ाइंस है। ओके, उल्टी बुनाई है, उल्टी बुनाई। जो थर्ड टाइप ऑफ स्टिच है वो है Garter Stitch. ओके, तो ये है वो स्टिच, Garter Stitch. आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका डिज़ाइन। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे जो डिज़ाइन है वो सिर्फ निट डिज़ाइन है, ये कुछ डिफरेंस नहीं है। जो पहला वाला डिज़ाइन था उसमें क्या होता था कि हम लोग यहाँ पे सामने की तरफ पे निट करते थे और जब हम लोग पीछे की तरफ पे जब वर्क करते थे, जब पीछे की तरफ पे हम लोग जब वर्क करते थे तो इसको हम लोग पर्ल कर देते थे ताकि इस तरफ से सारे निट आए और इस तरफ से सारे पर्ल आए। बट Garter Stitch में क्या होता है, सारे सीधी तरफ में भी हम लोग निट करेंगे और उल्टी तरफ में भी हम लोग निट करेंगे। ये उन लोगों के लिए जिनको Purl stitch बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि इसमें एक भी Purl stitch नहीं आएगा। ओके, यहाँ पे आपको पर्ल दिख रहा है बट ये पर्ल नहीं है, ये हम लोगों ने हमने उल्टी तरफ से Knit Stitch किए। ओके, मैं आपको ये बता देती हूँ डेमो के तौर पे, एक लाइन हम लोग डालते हैं यहाँ पे। ओके, तो पहला तो पहला जो बुनाई होगा वो एज इट इज़ होगा। ओके, क्लियर दिख रहा है आपको यहाँ पे। तो हम लोग इसको एज इट इज़ ले लेंगे। ओके, एज इट इज़ लेने के बाद में इसको हम लोग पीछे लेंगे, इसके पीछे डालेंगे, यहाँ से ये पीछे जाएगा क्योंकि ये स्लिप स्टिच है। पहले पे हमको कुछ काम नहीं करना है, पहले पे हमको कुछ भी वर्क नहीं करना है। एंड नाउ ये जो सेकेंड स्टिच है ना, इसको हम लोग निट करेंगे। एक सेकेंड, सीधा नहीं आ रहा है यहाँ पे, हम्म, ये सही है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग निट करेंगे। इसको मैं एंड तक लेके चलती हूँ। ओके, इसके बाद जब हम लोग वर्क को पीछे की तरफ से आ, जो बुनाई करेंगे, यहाँ पे भी हम लोग सेम इसी तरह से निट करेंगे। देखिए यहाँ पे भी Purl stitch दिख रहा है क्योंकि हमने वर्क को टर्न कर लिया है। ओके, यहाँ पे भी हमको सेम निट करना है, तब आपका ये थर्ड टाइप ऑफ स्टिच जो है Garter Stitch, ये पूरा होगा। ओके, आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा है, कितना अच्छा पैटर्न है। ये सीधा सीधा सा है। ओके, सिंपल सा सीधा सा डिज़ाइन है। अब हम बात करते हैं अपने फोर्थ टाइप ऑफ डिज़ाइन के बारे में, जो कि है moss stitch. ओके, तो ये है moss stitch. इसका पैटर्न देखिए कितना ब्यूटीफुल पैटर्न है। तो इसमें क्या होता है ना कि हम लोग एक निट और एक पर्ल डालेंगे, एक निट एक पर्ल। यहाँ पे अब देखिए इसको तो हम लोग वैसे ही लेंगे एज इट इज़। यहाँ पे Knit Stitch है तो इसको हम लोग पर्ल करेंगे। ये जो नेक्स्ट Purl stitch है इसको हम लोग निट करेंगे। तो जो भी Knit Stitch होगा उसको पर्ल करना है और जो भी Purl stitch होगा उसको निट करना है। ओके, तो यहाँ तो ऐसा डिज़ाइन आएगा। ये डिज़ाइन देखिए, मैं आपको एक लाइन डाल के बता देती हूँ। ओके, ये फर्स्ट जो स्टिच होता है ना, तो इसको हम लोग स्लिप करेंगे, तो इसको हम लोग वर्क नहीं करेंगे, first stitch as, as it is लेना है। तो इसके बाद जो स्टिच है यह है Knit Stitch, तो इसको हम लोग पर्ल करेंगे, पीछे से यहाँ से लेके ऐसे, ये पर्ल हो गया। देन इस ये जो है ये Purl stitch है, तो इसको हम लोग निट करेंगे। तो ये इसको अब नेक्स्ट पर्ल करना है, फिर निट करना है, फिर अगेन पर्ल करना है, निट करना है। देखिए सेम पैटर्न है, कितना ब्यूटीफुल पैटर्न है ये, है ना। आप इसको बेबी स्वेटर में भी यूज़ कर सकते हैं या किसी और प्रोजेक्ट में भी अपने यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको नेक्स्ट बताऊंगी, अगले वीडियोस में बताऊंगी, ओके, कि मैंने ऐसा डिज़ाइन कहाँ पे यूज़ किया है, क्या ऑप्शंस है, आप इस, इस तरह के डिज़ाइन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वगैरह। ओके, अब आपके मन में ये ख्याल आ रहा होगा कि मैंने इतने सारा जो भी वर्क दिखाया तो उसमें different different size of sticks use किए थे, तो मुझे एग्जैक्टली आपको कौन सा साइज़ यूज़ करना पड़ेगा knitting के लिए। ओके, तो आपको मैं बता दूं कि आप जब भी कोई भी यार्न यूज़ करते हैं, जब भी आप परचेस करते हैं, तो उसके ऊपर आपको वहाँ पे जो साइज़ होता है ना, जो स्टिक का नंबर होता है, मान लीजिए एट है या नाइन है या टेन है, ओके, तो वहाँ पे मेंशन किया होता है। जब भी आप कोई यार्न लेते हैं तो उसका साइज़ ऑफ नीडल वहाँ पे मेंशन होता है। तो एज पर द नीडल ही आप अगर साइज़ लेंगे, एज पर द यार्न ही अगर नीडल साइज़ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि वो डिज़ाइन उस, उस यार्न पे और उस नीडल पे ज़्यादा अच्छा लगेगा।
सैंपल के तौर पे मैं आपको ये दिखा देती हूँ। मैं ब्रांडिंग तो नहीं कर रही हूँ, बट यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मैंने पर्टिकुलर यार्न यूज़ किया है, ओके, तो उसका जो साइज़ है वो एट और नाइन है। अगर हम लोग ये जो नीडल्स ले रहे हैं तो इसको एट या नाइन साइज़ का नीडल लेना पड़ेगा। Before I close this video मैं एक और बात बताना चाहती हूँ गाइस, ये न्यू channel है और आपका सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है। So please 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 do support और एक्साइटिंग वीडियोस आते रहेंगे। So thank you very much.